नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP News में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। नोटबंदी पर भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार की नोटबंदी को चुनौती देने वाली अट्ठावन याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार के फैसले को सही मानते हुए उस पर मुहर लगा दी है। जस्टिस अब्दुल नजीर की अध्यक्षता वाली पांच जजों की संवैधानिक बेंच ने कहा कि आर्थिक फैसलों को बदला नहीं जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नोटबंदी से पहले केंद्र और आरबीआई के बीच सलाह मशवरा हुआ था। सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि नोटबंदी का फैसला लेते समय अपनाई गई प्रक्रिया में कोई कमी नहीं थी, इसीलिए उस अधिसूचना को रद्द करने की कोई जरूरत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। इसी क्रम में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा 2 जनवरी को महाराष्ट्र में दो बड़ी रैलियों में शामिल होंगे। बीजेपी के एक नेता ने इसके बारे में जानकारी दी। जिला बीजेपी अध्यक्ष देवराव भोंगले ने बताया कि वे पूर्वी महाराष्ट्र के चंद्रपुर और मराठवाड़ा क्षेत्र के औरंगाबाद में रैलियों को संबोधित भी करेंगे। गौरतलब है कि महाराष्ट्र में बीजेपी ने 18 ऐसी सीटों की पहचान की है जहां बीते चुनाव में शिवसेना ने जीत दर्ज की थी। ऐसे में बीजेपी का लक्ष्य उन सीटों पर भी जीत दर्ज करना है। इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए बीजेपी के पदाधिकारी मिशन मोड में आ गए हैं। तो बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने बड़ा दावा किया है। उनका कहना है कि जेडीयू के कई सांसद बीजेपी के संपर्क में हैं। नीतीश कुमार ने विपक्ष की ओर से राहुल गांधी को पीएम पद का उम्मीदवार मान लिया है। इसीलिए अब जेडीयू के नेता और सांसदों को अपने फ्यूचर की टेंशन सता रही है। तारकिशोर ने साफ साफ कहा है कि जेडीयू नेता आशंकित है, यही कारण है कि वो बीजेपी के संपर्क में है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक परिस्थिति के अनुसार वह ये दावा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री कौन होगा ये तो जनता तय करेगी, लेकिन नीतीश कुमार ने राहुल गांधी को विपक्ष की ओर से पीएम कैंडिडेट मान लिया है। यही कारण है कि जेडीयू के नेता और सांसद भविष्य को लेकर आशंकित है। तो वही बीजेपी के राष्ट्रीय महामंत्री बीएल संतोष सोमवार को दो दिवसीय प्रवास पर लखनऊ आ रहे हैं। इस दौरान वे पार्टी पदाधिकारियों, क्षेत्रीय व जिला अध्यक्षों, जिला प्रभारियों और मोर्चों के अध्यक्षों के साथ बैठक कर सांगठनिक क्रियाकलापों की समीक्षा करेंगे। पार्टी के अभियानों की भी जानकारी लेंगे। प्रदेश महामंत्री गोविंद नारायण शुक्ला ने बताया कि बीएल संतोष की अध्यक्षता में होने वाली विभिन्न बैठकों में प्रदेश प्रभारी राधा मोहन सिंह, प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी आदि शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि इस बैठक के साथ ही लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारी शुरू हो जाएगी। तो ये उत्तर पश्चिमी भारत के कई राज्यों में इस वक्त कड़ाके की ठंड पड़ रही है। वहीं उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में घना कोहरा भी देखा जा रहा है। ऐसे में स्कूली बच्चों के लिए परेशानी बढ़ रही है। बच्चों को ध्यान में रखते हुए कई राज्यों में स्कूलों में छुट्टियां घोषित कर दी गई है, तो कई राज्यों में स्कूल के समय में बदलाव किया गया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी शीतलहर के चलते स्कूल की टाइमिंग में बदलाव किया गया है। बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा जारी आदेश के मुताबिक लखनऊ में कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए स्कूल के समय में बदलाव किया गया है। दो से दस जनवरी तक स्कूल दस से दो बजे तक खोले जाएंगे। ये फैसला बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। इसके अलावा यूपी के मैनपुर जिले में तीस दिसंबर को नोटिस जारी कर इकतीस दिसंबर से चौदह जनवरी तक शीतकालीन अवकाश की घोषणा की गई है। देश और विदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP News के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताजा अपडेट्स के लिए www.tnpnews.in पर जाएं।